नमस्कार मित्रों। मित्रों, आज ऋषि दिवस है और आज के दिन हम अपने उन ऋषियों को प्रणाम करें, उनका स्मरण करें जिन्होंने हमें जीने का मार्ग सिखाया। चाहे वो आयुर्वेद हो, ज्योतिष हो, मंत्र हो, साधना हो, संयम हो, अनुशासन हो या जीवन जीने के अलग-अलग तरीके हों। हमारे ऋषियों ने निरंतर हमें न सिर्फ कदम दर कदम आगे बढ़ने की प्रेरणा दी, बल्कि जब भी हमें निराशा होती है, थकान होती है, अनमनस्क होते हैं, तो पुनः उनके दिए गए वचन, उनके शास्त्र हमें फिर प्रेरित करते हैं और ऊर्जा से भर देते हैं। मित्रों, उन ऋषियों का हम सदैव आभार व्यक्त करें और उनके बताए रास्ते पर चलें जिन्होंने पीढ़ी दर पीढ़ी श्रृंखलाबद्ध रूप से रिसर्च की कि जीवन क्या है, जीवन को कैसे जिएं और जीवन में कैसे चार पदार्थ प्राप्त करें, चाहे वो अर्थ हो, धर्म हो, काम हो या फिर मोक्ष हो। मित्रों, उन्हीं ऋषियों में एक हैं वराहमिहिर, जो ज्योतिष विज्ञान के महान हस्ताक्षर हैं। उन्होंने लिखा है कि मनुष्य की जन्म कुंडली पढ़ने की जरूरत नहीं है। मनुष्य की जन्मपत्री पढ़ना, मनुष्य का हाथ पढ़ना, मनुष्य की चेहरे की रेखाएं पढ़ना, माथे की रेखाएं पढ़ना, चेहरे के चिन्ह पढ़ना, पैरों की रेखाएं पढ़ना, ये सब तो सीखने की शुरुआत है। जब आपको पूर्ण ज्ञान हो जाता है तो किसी भी माध्यम की जरूरत नहीं रहती। न जन्म कुंडली की जरूरत है, न हाथ देखने की जरूरत है, न मस्तिष्क रेखाएं जरू-, देखने की जरूरत है, न डेट ऑफ बर्थ की जरूरत है। सब कुछ आपको दृष्टिगोचर होगा। और आचार्य वराहमिहिर कहते हैं कि किस तरह से दृष्टिगोचर होगा, तो एक उदाहरण देते हैं। और वो उदाहरण ये है कि जिस तरह से घड़े में रखा हुआ दिया, एक कुंभ है, घड़ा है और उसके अंदर एक दिया जल रहा है, तो दिया तो नीचे जल रहा है पेंदी में, लेकिन उसकी जो प्रभा है वो घड़े के ऊपर महसूस होती है। दीपक बुझ जाता है तो वो प्रभा समाप्त हो जाती है।
जब घड़े में हवा का झोंका अंदर पहुंच जाता है तो वो प्रभा हिल जाती है। इसी तरह से प्रत्येक मनुष्य को अगर हम एक कुंभ समझ लें, एक मटका समझ लें, एक घड़ा समझ लें, तो उसके अंदर जो ज्योति है आत्मा की, वो जो प्रकाश है, वो सब कुछ दर्शा देता है। जैसे अगर आपके जीवन में गुरु की दशा चल रही है तो आपका मन विद्या में लगने लगता है। आपके शरीर में, आपकी त्वचा में थोड़ा सा पीलापन बढ़ने लगता है, आप विनम्र हो जाते हैं। अगर आपके जीवन में सूर्य की दशा चल रही है तो आपके शरीर का सौंदर्य बढ़ जाता है, आपका साहस, आपकी प्रखरता, आपकी प्रस्तुति और आपका आलोक निरंतर बढ़ने लगता है। आप लोकप्रिय होने लगते हैं, लोग आपको पसंद करने लगते हैं। वो जो घड़े के नीचे दिया जल रहा है, उस दिए से जो प्रभा निकल रही है, आपके शरीर को देखकर बताया जा सकता है कि आपके जीवन में क्या चल रहा है। उसमें आपके माथे को देखकर, आंखों को देखकर, नाक को देखकर, कान को देखकर, सीने को देखकर, हाथों को देखकर, पैरों को देखकर, जीभ को देखकर, ऐसा कोई अंग नहीं है आपका, एक एक सेल को देखकर, एक एक कोशिका में आपकी कहानी लिखी हुई है। और ऐसे महान रहस्यों का उद्घाटन करने वाले उन ऋषियों को आइए आज ऋषि दिवस पर कोटिशः प्रणाम करें, उनको धन्यवाद दें, उनके प्रति आभार व्यक्त करें, जिन्होंने कहा कि अगर चंद्रमा की दशा चल रही है, महादशा चल रही है, तो ऐसे में आपके नाखून और बाल बड़े सुंदर हो जाते हैं, कमनीयता आ जाती है, कोमलता आ जाती है, त्वचा बिल्कुल मखमल की तरह लगती है और चेहरे में एक अलग तरह की सुकून, ठंडक, नूर। इसलिए सुंदर लोगों को चांद कहा गया, चांद की तरह होते हैं। अगर आपके जीवन में राहु, केतु, शनि, तो आपके जीवन में कठोरता, चंचलता, पाप, अपराध, यहां तक कि शरीर का जो वर्ण है वो मलिन हो जाता है।
तो अगर हमें यह पता ना हो कि जन्म कुंडली कहाँ है, तो भी हम आपका वर्ण देखकर, आपका रंग देखकर, आपकी वाणी सुनकर और आपकी चाल देखकर यह समझ सकते हैं कि ग्रहों की चाल क्या है। यही ज्योतिष शास्त्र का सौंदर्य है। और हमारे ऋषियों ने पीढ़ी दर पीढ़ी हाथों का अध्ययन किया। हमारे सामुद्रिक ऋषि, हमारे देवर्षि नारद जी, जिन्होंने हस्तरेखा विज्ञान के बारे में इतना बताया कि अगर आपके हाथ का रंग सफेद है तो इसका मतलब संसार में आपका मन नहीं लगेगा, आपके अंदर वैराग्य पैदा हो जाएगा, आपकी जो इच्छाएं हैं वो समाप्त हो जाएंगी, संसार से मोह नष्ट हो जाएगा, भोगों में आपकी रुचि नहीं रहेगी। और हां, मेडिकल साइंस के हिसाब से रक्त की कमी हो सकती है। अगर आपकी हथेली का रंग लाल है तो इसका मतलब आप बहुत ज्यादा फंसे हुए हैं संसार में, थोड़ा सा मोह भी है, धन संपत्ति को बढ़ाने लेने का लालच भी है, एक अदम्य महत्वाकांक्षा है कि मैं जीत लूं सब कुछ और उन लोगों से ज्यादा पालूं जो मेरे आसपास हैं। और ऐसा करते करते लाल हथेली के बारे में हमारे ऋषियों ने लिखा है कि ब्लड प्रेशर बढ़ जाता है, शुगर बढ़ जाती है, ब्लीडिंग हो सकती है, चक्कर आ सकते हैं, और यहां तक कि कई बार इतना गुस्सा आपको आ सकता है कि आप वायोलेंट हो सकते हैं, कोई हिंसा कर सकते हैं। अपने लक्ष्य की पूर्ति में जो व्यवधान बनेगा उसके लिए आप कुछ भी कर सकते हैं। तो किस तरह से बिना कोई किताब पढ़े, सिर्फ हाथों को पढ़ के, और हाथों की कोई रेखाएं नहीं, सिर्फ रंग को पढ़ के, रेखाओं की तो बात ही नहीं हो रही है। अगर आपकी हथेली का रंग पीला है तो इसका मतलब रक्त की कमी है, लीवर और पाचन ठीक नहीं है, निगेटिविटी बहुत बढ़ रही है, मन हमेशा भयभीत रहता है, चिंतित रहता है। अगर हथेली का रंग गुलाबी है तो इसका मतलब सब ठीक चल रहा है। तो मुझे विश्वास है कि आपके हाथ का रंग इस समय गुलाबी होगा। तो अलग-अलग समय में हाथ के रंग बदलते रहते हैं। ग्रहों की जब दशाएं बदलती हैं, ग्रहों की जब स्थितियां बदलती हैं, तो आपका विचार बदल जाता है।
आपके शरीर की चमक बदल जाती है, आपकी कमनीयता, आपकी कठोरता, आपका सौंदर्य, आपकी कुरूपता, आपका साहस और आपकी विकलता, बेचैनी सब ग्रहों की गति पर निर्भर करती है, ऐसा हमारे ऋषियों ने कहा है। और ऋषियों ने तो यह भी कहा है कि अगर पैर आपके कछुए के समान है, यानी जमीन में रखते समय तलुआ थोड़ा सा ऊपर उठा रहता है कछुए की तरह, तो ये पृथ्वी आपकी है। आपके पास धन की कमी नहीं रहेगी, ऐश्वर्य की कमी नहीं रहेगी। आपके पास बहुत सारे नौकर, चाकर, अनुचर, सहायकों की भीड़ रहेगी और दुनिया में लोकप्रिय होंगे। अगर उसमें त्वचा भी अच्छी हो हाथ की, यानी कि तलवे का रंग गुलाबी हो, पीला ना हो, तलवे फटे ना हो, उंगलियां अनुपात में हो, उंगलियों के बीच में बहुत बड़ा गैप ना हो, तो निश्चित रूप से आप इस संसार में सुख भोगने आए हैं। और अगर कोई दुख आपके जीवन में है तो हो सकता है आप कोई गलती कर रहे हो। इसलिए हमारे ऋषियों ने कहा कि कराग्रे बसते लक्ष्मी, कर मध्य सरस्वती, कर मूले तु गोविंद, प्रभाते कर दर्शनम। यानी सुबह अपना हाथ जरूर देखिए, और जब आप सुबह हाथ देखेंगे तो नब्बे दिन में आपको पता चलेगा कि कुछ आपके हाथ में बदल रहा है, कुछ चीजें हैं जो आने वाली हैं और आपको पता चलने लगी हैं। लेकिन कभी-कभी आप पूरा सेंटेंस नहीं समझ पाते, पूरा दृश्य नहीं देख पाते। तो ऐसे में जरूरत होती है कि आप किसी जानकार व्यक्ति को, अपने किसी समीपस्थ ज्ञानी को संपर्क करें। और जब भी संपर्क करें तो आस्था के साथ करें, श्रद्धा के साथ करें, प्रेम के साथ करें, विनय के साथ करें। क्योंकि एक चीज और बताना चाहता हूं कि जब भी आप किसी ज्ञानी से मिलते हैं तो उनका सम्मान जरूर करिए। अगर आप अकड़ के साथ, छल कपट के साथ परीक्षा लेने, उनकी निंदा करने जा रहे हैं, तो बहुत स्पष्ट बताना चाहता हूं, आप कुछ नहीं पाएंगे। यद्यपि उनके पास सब कुछ होगा, पर आपको कुछ नहीं मिलेगा। इसलिए जब भी जाएं पूरे समर्पण के साथ जाएं, श्रद्धा से जाएं, विनम्रता से पेश आएं, उनकी सेवा करें।
और तब वो अपने खजाने खोल देंगे और आपको वो रहस्य बताएंगे जिनसे आपका जीवन सुधर जाएगा। तो आपका जीवन मंगलमय हो, आप निरंतर प्रगति करते रहें, सुखी रहें। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ इतने ध्यान और प्रेम से सुनने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।